क्वेश्चंस मिक्सचर में है, मतलब ईजी भी है, मॉडरेट भी है, टफ भी है। टफ तो नहीं कहूँगा, बट हाँ आपके अभी कॉन्टेक्स्ट से अगर मैं समझाना चाहूँ तो हाँ आपके लिए शायद अभी फ़िलहाल इनिशियल लेवल पे टफ लग सकते हैं, बट ग्रेजुअली यही वो क्वेश्चन हैं जिन्हें आप कहोगे कि सर इसे आप टफ कह रहे थे। बिल्कुल वो इतने आसान क्वेश्चन हैं अगर आप एक अच्छी अंडरस्टैंडिंग जब डेवलप कर चुके होंगे सारे कंसेप्ट की। And I totally accept students कि आप में से काफ़ी सारे स्टूडेंट्स को ये प्रॉब्लम आ रही है कि सर क्वेश्चंस हो नहीं रहे। तो क्वेश्चंस अगर हो जाएंगे तो फिर आप इन क्लासेस को क्यों ही देख रहे होंगे। अगर क्वेश्चंस आपसे हो रहे होते तो फिर आप iit-JEE और मेंस और एडवांस एग्जाम तो खुद से ही निकाल लेते ना। तो ये क्वेश्चंस अच्छे ही हैं, ये क्वेश्चंस चैलेंजिंग हैं, ये क्वेश्चंस टफ हैं, ये क्वेश्चंस आसान नहीं हैं। और अगर मैं आसान क्वेश्चंस रख कर आपसे सॉल्व करवा कर आपको ये फील करवा दूं कि देखो भाई क्वेश्चंस हो रहे हैं, तो बात तो फिर वही हो गई ना कि आप कुछ नया कैसे सीखेंगे। तो क्वेश्चंस तो एक एक क्वेश्चंस को you know selectively pick किया गया है, मतलब छांटा गया है, चुना गया है और रखा गया है डिलिबरेटली कि यहाँ पर इस कंसेप्ट को सिखाने के लिए क्वेश्चन रखते हैं ताकि इससे आप दो से तीन नए नए कंसेप्ट सीख पाएँ। तो हर क्वेश्चन को रखने का एक मोटिव है, हर क्वेश्चन को रखने का एक इंटेंट है, है ना। और इसी तरीके से रखे गए हैं ताकि क्वेश्चंस नहीं भी हो तो फर्क नहीं पड़ता, आपकी कोशिशें चलती रहनी चाहिए। एंड I hope जब मैं समझा देता हूँ तो समझ ज़रूर आता है, ऐसा तो नहीं हो रहा है। एंड यकीन करिए after a certain amount of time जब आप लगे रहेंगे, देखो ऐसा होता है, एक बैरियर होता है। बैरियर कैसा होता है स्टूडेंट्स, आप शुरुआत में स्ट्रगल करते रहते हो, करते रहते हो, करते रहते हो, करते रहते हो, फिर ना वो ड्रास्टिकली फॉल होता है। मतलब शुरू में वो पॉइंट आने में बहुत टाइम लगता है कि आपसे चीज़ें सॉल्व ना हो, ना हो, ना हो। लेकिन जनरली क्या है, लोग यहीं पर, यहीं पर कुछ कुछ बच्चे यहाँ पर आकर गिव अप करते हैं। मेरे यकीन करिए अगर आपने इस बैरियर को पास कर लिया ना तो फिर जर्नी स्मूथ है। फिर एक टाइम के बाद आपका इंटरेस्ट, आपका इंक्लिनेशन और आप बहुत पैशनेट होकर ये चीज़ें कर रहे होंगे। पर यहाँ से यहाँ तक जाने का वो पेशेंस चाहिए हमें, है ना, कि आप चुपचाप क्वेश्चंस करते चले जाएं, चुपचाप क्वेश्चंस करते चले जाएं, बस लगे रहें। I hope आपको ये पॉइंट याद है students, consistency is the key. मतलब जुटे रहना, टिके रहना, परसीवेरेंस, बस बने रहना, बस कोशिश करते रहना, गिव अप मत करना, क्विट मत करना, ट्राई करते रहना, है ना। शुरू में वो आएगा, वो वो बैरियर आएगा, वो पॉइंट आएगा जहाँ पे आपका वो थ्रेशोल्ड टूटेगा और फिर चीज़ें स्मूथ हो जाएंगी। तो बस लगे रहिए, क्वेश्चंस ट्राई करते रहिए, है ना। बहुत ज़्यादा डिसअपॉइंट या डिसहार्टन मत होइए कि नहीं हो रहा है, आप कोशिश कर रहे हैं। मैं बार बार आपको ये बात कहकर पुश कर रहा हूँ कि आप कोशिश करते रहिए, बस अभी इतना काफ़ी है। और अभी तो हम इनिशियल स्टेज पर है, अभी हम अलग अलग चैप्टर्स पढ़ रहे हैं, तो जैसे जैसे जितना ज़्यादा आपका नॉलेज बढ़ जाएगा, जब आपके पास बहुत सारे आइडियाज़ होंगे, जब आपके पास बहुत सारे इनपुट्स होंगे, तो आप क्वेश्चन को अलग अलग पर्सपेक्टिव से सोच पाएंगे। फिर आपके पास आइडियाज़ होंगे, आपके पास अलग अलग चीज़ें होंगी सोचने की, तो बेशक हम उस स्टेज पर आएंगे। पर अभी फ़िलहाल पॉइंट बड़ा सिंपल सा है कि बस कोशिश करिए, नहीं हो वो एक अलग बात है। और क्वेश्चंस हो जाएंगे अगर सारे तो फिर आप नया कैसे कुछ सीख रहे हो। क्वेश्चंस अच्छे लाना ही तो मेरा मोटिव है, ताकि मैं अच्छे क्वेश्चंस आपको करवाऊं, ताकि आप बहुत सारी नई लर्निंग्स डिराइव करवा कर पाएँ।